यह गड़ कलेवार और अंदर चलता हूं गड़ कलेवा के और देखता हूं 36 गड़ वेंजन के बारे में और यहां पर कुछ-कुछ लिखा हुआ है जो कि बहुत लिखा नहीं है मैं कि चीतर बना हुआ है जो कि बहुत खुशुरस है और यहां पर टोकन ओकन मिलता है और इस यहां पर बनता है सब्कुछ अधो घुल को चटमी को सब्कुछ को लेका है देखसे हैं और यहां बनता है देखसे देखते हैं आट अपन खा रहे हैं और चट्वी यहां से हम लेना पड़ता है तो आथ में मेरे बड़ा और बैठने का एरिया देख रहा हूं मैं कहां पर बैठने को मिलेगा तो यहीं पर बैढ जाते हैं आपन और बैढ के इंज्वाइ करते हैं अरे बापने यहां पर होता क्या है कि खुद जितने भी वेंजन जहीं आए जो अपन घर में खाया करते हैं अगर आप शतीत गड़ी नहीं जानते हैं जितने अग्याइश्यों जांते हैं और अगर आप खाना के जो आपने जीत जागा है जहां पर आ आप कि अपना ये सब चत्यजगर के जितने भी वहेंजन चीज़े हैं उसको आप खाके तेश करते आप परक सकते हो कि कितने स्वादिश चीज़े हम हमारे चत्यजगर के बुजोर्ग लों खाते थे और हम भी कुछ बच्पन खाया करते थे अभी तो बस एक सौंक हो गया है घर मे भी नहीं बनता है तो यहां आगे अपन खाते हैं भी सौत प्लेड मिलता है और मैंने बड़ा लिया हुआ है और मेरे वाई लिया भाई तो इसको पड़ा पड़ा खाते घर निगलेंगे और जो भी विवी बनता है आपको दिखाऊंगा तो चोकसा मारा पीठा और अपना जो बड़ा था खा के बहुत ही ओसम लगा यहां पे और अभी हाली में ने चाय लिया हुआ है दस रुपे एक चाय है तो चाय भी टेस्ट करते हैं मैंने टेश्टिया भी होगा है एक बार एक दफाया वह बहुत अच्छा रहा था यहां पे एक जरूर विजिट करना गड़ कलेवा में और बीस रुपे में सब कुछ मिल जाता है ज्याद अच्छा ज्याद आपको तीस रुपे खर्च होंगे अगर आज दू-तीन के सौंगे सबसे लाश्ट एंडिंग में यहां से जब जाओगे तो वहां पे भोजन आयला है वहां पे आप भोजन भी कर सकते हो और इसकी रेट मुझे नहीं पता है क्योंकि वह बंद हो गया फिलास और क्योंकि अभी साथ से जाद उपर हो चुके हैं और बस यही था आज का वीडि तो आपको पड़ता है क्या करना है तो मिलते नेक्स्ट ब्लोग पर तब तक सब को गुल लग है तेक केर बाबाएं